निर्दलीय विधायक balraj kundu को धमकी मिली है। व्हाट्सएप कॉल पर ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई। महम से निर्दलीय विधायक है balraj kundu. सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल करने की धमकी दी गई है। balraj kundu ने DGP को पत्र लिखा है और DGP से कार्रवाई करने की मांग की है। एक महिला पर ब्लैकमेल करने का आरोप है। आरोपी महिला ने कुछ नेताओं के नाम भी लिए हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, व्हाट्सएप कॉल कर ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई है। महम से निर्दलीय विधायक हैं balraj kundu. सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल करने की धमकी जो है वो दी जा रही है। तो balraj kundu ने DGP को भी पत्र लिखा है और DGP से कार्रवाई करने की मांग की गई है। और इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता देवेंद्र दांगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। देवेंद्र, जानना चाहेंगे आपसे ये पूरा मामला क्या है और किस तरीके से इस मामले में आगे जो चर्चा है या फिर जो कार्रवाई है वो चल रही है।
देखिए दीपशिखा, मैं आपको बता दूं ये पूरा मामला क्या है। दरअसल क्या है कि एमएलए महम है balraj kundu, निर्दलीय एमएलए हैं महम से, और उनके पास दो दिन से लगातार एक अननोन नंबर से कॉल्स आ रही हैं और बार बार वो कॉल आ रही है। परसों भी आई, कल भी आई, दो तीन दिन से लगातार कॉल आ रही थी। और आ, आ, कल की जहाँ तक बात है तो उनके पास एक वीडियो कॉल आती है, वो नहीं उठाते हैं। थोड़ी देर के बाद दोबारा फिर से एक वीडियो कॉल आती है तो उसको वो अटेंड करते हैं और चंद सेकंड की वो वीडियो कॉल रहती है, जब तक उनको कुछ समझ में आता है तब तक वो हो चुकी होती है। उसके बाद उनको लगातार थ्रेट किया जाता है कि आपकी वीडियो वायरल कर देंगे, आपकी वीडियो इन लोगों को भेज देंगे, उन लोगों को भेज देंगे। इस तरह की धमकी दी जाती है कि अगर इसे रुकवाना है तो हमारी बात माननी पड़ेगी। तो इसको गंभीरता से लेते हुए balraj kundu तुरंत उस मोबाइल नंबर जिससे वो आ, कॉल आई थी उसको ब्लैक लिस्टेड करते हैं। उसको आ, उसके बाद आ, उन्होंने जो है ये लेटर लिखा है DGPHaryana को। और मैं बता दूं, balraj kundu से हमारी जब इस मामले में बात हुई तो balraj kundu ने पूरे मामले पर विस्तार से बताया कि कैसे उनको ब्लैकमेल करने का प्रयास किया गया है। और दीपशिखा, खास बात यह है कि पिछले कुछ समय से इस तरह के मामले काफ़ी देखने में आए हैं कि जब कोई वीडियो कॉल अननोन नंबर से आती है, दूसरी तरफ से कोई महिला आपत्तिजनक हालत में होती है और जब तक सामने कॉल अटेंड करने वाला कुछ समझ पाता है तब तक उसकी वीडियो या स्क्रीनशॉट ले लिए जाते हैं, जिसके जरिए बाद में उनको ब्लैकमेल किया जाता है, डराया जाता है। लेकिन इस मामले में अच्छी बात यह है कि एक जनप्रतिनिधि हैं तो इन्होंने एक बोल्ड डिसीजन लिया और किसी भी प्रकार से भयग्रस्त ना होती उन्होंने तुरंत DGP से बात की, DGP को लेटर लिखा और कार्रवाई करने की बात की है। ये एक बड़ी बात है, आम आदमी को भी ये चीज़ समझनी चाहिए कि इस तरह अगर कोई उनको खामखा एक बेबात पे अगर कोई उनको ब्लैकमेल करने की कोशिश करता है उनको तुरंत कानून का सहारा लेना चाहिए ताकि ऐसे गलत लोगों को पकड़ा जा सके। और यही विधायक महम balraj kundu ने इस मामले में किया है। जी
बिल्कुल, अब देखना ये होगा कि कब तक इस पूरे मामले में जो कार्रवाई है अमल में लाई जाती है और जो दोषी है वो सलाखों के पीछे होता है। कार्रवाई को लेकर क्या कुछ यहाँ पर बताया गया है, किस तरीके से अब कार्रवाई आगे जा रही है?
देखिए दीपशिखा, ये मैं अपने दर्शकों को अपडेट कर देना चाहूँगा कि जैसे ही कल बलराज कुंडू ने इस मामले में DGPHaryana को लेटर लिखा और अपनी बात बताई कि ये ये घटनाक्रम उनके साथ हुआ है, और ख़ास बात यह है कि लेटर के साथ उन्होंने वो तमाम स्क्रीनशॉट्स भी जो है ना मोबाइल के वो साथ में DGP को, पुलिस को उपलब्ध करवाए हैं कि जिसमें वो मैसेज भी हैं, उस महिला का वो जो अननोन नंबर से कॉल कर दी वो नंबर भी उसमें शो हो रहा है, बाकायदा स्क्रीनशॉट में सारी चीज़ें हैं वो दी गई। उसके बाद तुरंत हरकत में रोहतक पुलिस भी आई है। रोहतक पुलिस ने यहाँ का जो साइबर पुलिस स्टेशन है उसमें अंडर सेक्शन 384, 504, 507 और आईटी एक्ट छियासठ सी और छियासठ डी के तहत केस रजिस्टर किया है। और एसपी ने इस मामले में मीडिया को जो प्रेस रिलीज भेजी उसमें भी एक साफ तौर पर कहा गया है कि इस, इस तरह से विधायक को थ्रेट करने का प्रयास किया गया है, उनको ब्लैकमेल करने का प्रयास किया गया है और पुलिस इस पर कार्रवाई कर रही है। पुलिस ने स्पेशल टीम लगा दी है, आईटी एक्सपर्ट्स को इस टीम में रखा गया है। और एसपी रोहतक उदय सिंह मीणा का साफ तौर पर यह कहना है कि वी आर ट्राइंग और जल्दी से जल्दी हम लोग ये जो भी लोग हैं इन लोगों को अरेस्ट करने का काम करेंगे, ऐसा पुलिस कप्तान जो रोहतक के हैं उदय सिंह मीणा उनका कहना है। जी
बिल्कुल, साइबर क्राइम के मामले में देवेंद्र अगर देखा जाए तो जैसे जैसे प्रशासन सख्त होता जा रहा है वैसे वैसे लगता है मानो कि जो अपराधी हैं वो और भी ज्यादा अपडेट अपने आप को करते जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, पिछले कुछ समय से जिस तरह जिस तरह से साइबर फ्रॉड के केसेस सामने आए हैं और एक किस्म से पिछले कुछ समय तो ऐसा हो गया था कि एकदम भरमार सी आ गई थी पूरे नॉर्थ रीजन में, खासतौर से बात करें कि इस तरह के फ्रॉड कॉल्स, फेक कॉल्स आती हैं। और अब पिछले कुछ महीनों में ये चीज़ खासतौर से नोटिस करने में आई है कि जो ये जिस तरह की कॉल विधायक महम बलराज कुंडू का, इस तरह की कॉल आम आदमी को भी आती रही है, लेकिन ये पहली दफ़ा है कि किसी जनप्रतिनिधि को, किसी एमएलए को इस तरह की कॉल करके थ्रेट किया गया है, डराने का प्रयास किया गया है, ब्लैकमेल करने का प्रयास किया गया है। अच्छी बात यह है कि बलराज कुंडू निर्दोष हैं तो तुरंत उन्होंने इस मामले में Haryana पुलिस की हेल्प ली है और DGP से बात करके लेटर लिखा है। ये एक अच्छी बात है। साथ में इसमें जनता को भी एक संदेश देने का कहीं ना कहीं बलराज कुंडू ने काम किया है कि अगर आपने कुछ गलत नहीं किया है तो आपको डरने या घबराने की जरूरत नहीं है, आपको तुरंत इस मामले में ऐसी कोई घटना होती है तो पुलिस की हेल्प लेनी चाहिए। यही बलराज कुंडू ने किया है और आम लोगों को भी ये बात समझनी होगी कि साइबर क्राइम करने वाले जो लोग हैं वो तरह तरह के नए नए हथकंडे अपना रहे हैं, तो उनसे कैसे बचा जा सकता है, कैसे सतर्क रहें।
बिल्कुल बिल्कुल, शुक्रिया देवेंद्र तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।
जी।
अब ऐसे में देखना ये होगा कि कब तक अपराधियों पर शिकंजा कसा जाता है।